नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के पहले डीप ocean mission के बारे में, जिसमें ह्यूमंस को भी भेजा जाएगा और इसका नाम रखा गया है SAMUDRYAN. जैसे कि आपने गगनयान सुना होगा, वो भी मिशन लॉन्च किया जाएगा जहां पर इंडियंस को भेजा जाएगा गगन में, मतलब आसमान में। उसी प्रकार से डीप ओशन के अंदर यहां पर इंडियंस को भेजा जाएगा और इसलिए इसका नाम SAMUDRYAN रखा गया है। आप देख सकते हो India's first manned ocean mission SAMUDRYAN launch. तो इसके बारे में डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या और किस तरह से भारत को यह फायदा पहुंचाने वाला है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर StudyIQ dot com visit करिए, वहां पर सारी जानकारी आपको काफी सही तरीके से मिल जाएगी। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। जो यूनियन मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह, उन्होंने अभी जस्ट फ्राइडे को चेन्नई के अंदर, आपको पता होना चाहिए, एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है national institute of ocean technology, वहां पर फ्राइडे को ही लॉन्च किया गया है SAMUDRYAN. और इसकी वजह से भारत उन कुछ चुनिंदा देशों में से एक हो गया है जो कि एक प्रकार का जो अंडर वाटर व्हीकल है उसको भेजा जाएगा समुद्र के अंदर, और यहां पर जो भी रिसर्च करना है, जो पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स वगैरह हैं उसको यहां पर हम ले सकेंगे, जिसकी वजह से जो भारत है उसको काफी फायदा मिलेगा। वो मैं सब कुछ आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आप यहां पर देख सकते हो कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा इसको ट्वीट किया गया और बताया गया कि किस तरह से भारत भी जो है वो अब एलिट क्लब में जुड़ चुका है। USA, Russia, Japan, France, China, अभी तक इन्हीं देशों ने यहां पर अंडर वाटर व्हीकल को भेजा था, लेकिन अब भारत भी इसमें आ जाएगा और इसकी वजह से यहां पर जो ओशन के रिसोर्सेज हैं उसको हम काफी अच्छे से एक्सप्लोर कर पाएंगे, जैसे drinking water, clean energy, blue economy, ये सारी चीजें अब पॉसिबल हो पाएंगी। सबसे पहला आपके मन में यहां पर अब क्वेश्चन आना चाहिए कि ये मिशन क्यों भेजा जा रहा है, मतलब ऐसा क्या हुआ है, भारत को क्या स्पेस दिया गया है। क्योंकि आपको समझना है, जैसे कि अगर आप देखोगे भारत का ये जो आपका पूरा कोस्टल रीजन है, यहां पर ऊपर आप देख सकते हो, यहां से जो भारत के पास रिसोर्सेज हैं एक्सेस करने के लिए, वो उसको कहा जाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। मतलब जो हमारा कोस्टल लैंड है वहां से मुश्किल से 200 नॉटिकल माइल्स तक ही हम उसको एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन बाकी का क्या, इतना बड़ा जो इंडियन ओशन आप देख रहे हो, इतना बड़ा जो एरिया है, क्या उसको एक्सेस करने के लिए क्या होना चाहिए? तो देखिए, यूनाइटेड नेशंस के अंदर एक यहां पर ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी। इनके द्वारा परमिशन दिया जाता है कई सारे देशों को कि ये जो ओशन के रिसोर्सेज हैं, ये जो डीप ओशन में आप देख रहे हो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, उसको एक्सेस के लिए, क्योंकि ये इंटरनेशनल वाटर में आता है। और इसी की वजह से क्या हुआ कि भारत को इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के द्वारा यहां पर परमिशन दिया गया कि जो पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स हैं सेंट्रल इंडियन ओशन बेसिन के अंदर। अब सेंट्रल ओशन बेसिन कौन सा है, जैसे कि आप देख पाओगे ये पूरा जो इंडियन ओशन है वो तो बहुत बड़ा है, लेकिन यहां पर अगर हम बात करें ये जो सेंट्रल वाला है पूरा एरिया है, इसको कहा जाता है सेंट्रल इंडियन ओशन बेसिन। तो यहां पर करीब 75,000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है वो भारत को अलोकेट किया गया, अलॉट किया गया है। और यहां पर क्या होगा कि जो पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स हैं, अब ये किस तरह का दिखता है, जैसे कि आप देख पाओगे ये जो पूरा आपका सी बेड है, मतलब जो एकदम धरती है सी के एकदम नीचे अगर आप देखिए तो यहां पर इस तरह के पटैटो के शेप में है, ये आप राइट साइड में देख सकते हो, इसको कहा जाता है पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है रिसोर्स के मामले में। अगर आप देखोगे ना तो इस नॉड्यूल्स के अंदर आपको जैसे आप देख सकते हैं आयरन हो गया, मैग्नीज हो गया, निकल हो गया, कोबाल्ट हो गया, ये सारे आपको रिसोर्सेज देखने को मिलेगा। और इसका सिग्निफिकेंस इसलिए है क्योंकि अगर हम इसका कुछ हद तक अगर अपने पास रख लें तो इसकी वजह से यहां पर बताया जाता है कि भारत के लिए अगले 100 वर्षों तक जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो सकता है। ये चीज यहां पर अर्थ साइंस मिनिस्ट्री के द्वारा ही बोला गया था। वैसे तो यहां पर अंदाजा लगाया जाता है कि 380 मिलियन मैट्रिक टन जो है वो आपका सेंट्रल इंडियन ओशन बेसिन में देखने को मिलेगा। ये जो नॉड्यूल्स, पॉलीमेटलिक नॉड्यूल्स की बात कर रहे हैं, तो इसका कुछ हिस्सा भी अगर हमारे पास आ जाए तो हम इसका काफी अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इस चीज याद रखना कि क्योंकि ये आपका इंटरनेशनल वाटर में आता है तो ऐसा नहीं है कि भारत इसमें से जो भी फायदा मिलेगा वो सिर्फ भारत का ही नहीं होगा, यहां पर भारत को उसको शेयर भी करना पड़ेगा इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ। तो ये भी चीज आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। वैसे आपको बताऊं तो 2018 से इसको लेकर काफी जोर शोर से तैयारी चल रही है और अब बताया जा रहा है कि क्योंकि इसको लॉन्च कर दिया गया है तो अगले 5 वर्ष के अंदर यहां पर 4000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इनफैक्ट पहले 3 साल के अंदर जो पहला फेज होगा उसमें 2800 करोड़ रुपीस खर्च किए जाएंगे। अब यहां पर एक और चीज याद रखना अपने exam पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो नोडल मिनिस्ट्री है इसको इंप्लीमेंट करने के लिए वो होगा आपका ministry of earth sciences. This is very important, इसको आपको ध्यान रखना है। अब ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस क्या कर रही है कि बहुत सारे जो इंस्टीट्यूशन हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं उनके साथ मिलकर काम करेगी, जैसे कि आईआईएम्स हो गए, आईआईटी हो गई, क्योंकि कई सारी चीजें इसके अंदर बनानी है। अब वो क्या करना है वो मैं अब आपको बताता हूं। देखो, इस पूरे मिशन के अंदर आप 6 कंपोनेंट्स में डिवाइड कर सकते हो, मतलब कि 6 ऐसी मेन चीजें हैं जो कि भारत इस मिशन के तहत करेगा। सबसे पहला जो चीज है वो आपको ध्यान रखना है कि एक सबमर्सिबल भेजा जाएगा। सबमर्सिबल का मतलब है कि इस तरह का एक बड़ा सा कोई बनाया जाएगा आपका, जिसमें जो, जो ह्यूमंस हैं उनको रखकर यहां पर डीप ओशंस के अंदर हम भेज सकते हैं। इसका नाम है मत्स्य 6000। 6000 इसलिए है क्योंकि 6000 मीटर डीप ये आपका नीचे जा सकता है, सी बेड पर जा सकता है, और वहां पर ये जो पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स मैंने आपको पिक्चर में दिखाए थे उसकी यहां पर माइनिंग कर सकता है। तो ये आपका सबसे पहला कंपोनेंट है कि मत्स्य 6000 उसको यहां पर बनाया जाएगा। देखो अब इसकी तैयारी चल रही है, जो आउटर पार्ट है वो बनाया जा चुका है। ये जो आप पिक्चर्स वगैरह देख रहे हो ये जस्ट रिप्रेजेंटेशन के लिए है, लेकिन जो आउटर पार्ट वगैरह है इसका ये सब कुछ तैयारी हो गया है। अगले 2 साल के बाद माना जा रहा है कि ह्यूमंस को इसके अंदर रख के यहां पर हम डीप ओशन के अंदर भेज सकेंगे। इनफैक्ट ये जो पूरा केसिंग होगा, ये जो पूरा आपका बनाया जाएगा व्हीकल जो है, वो टाइटेनियम अलॉय का बनाया जाएगा। इसका डायमीटर करीब 2.1 मीटर के आसपास होने वाला है और तीन लोग इसके अंदर बैठ के जा सकते हैं नीचे और करीब 12 घंटे तक का इसका एंड्योरेंस है, मतलब मैक्सिमम 12 आवर्स तक ये नीचे रहेगा और फिर ये वापस आ जाएगा, फिर इसको भेजा जाएगा। इस तरह से चीजें पूरी वर्क करेंगी। और साथ ही साथ यहां पर एक और चीज याद रखना, हो सकता है कि इमरजेंसी सिचुएशन में ये कहीं नीचे ही फंस जाए तो मैक्सिमम यहां पर 96 आवर्स तक के लिए जो ह्यूमंस हैं वो इसके अंदर रह सकते हैं। ये भी यहां पर तैयारी की गई है। और जो दूसरा कंपोनेंट है इसका, पहला तो हमने समझ लिया कि ये पूरा सबमर्सिबल भेजा जाएगा, दूसरा इसमें यह है कि यहां पर ocean climate change advisory services इस तरह की चीजें डेवलप की जाएंगी। बेसिकली यहां पर बताया जा रहा है कि ऑब्जर्वेशन के लिए यहां पर मॉडल्स बनाए जाएंगे ताकि जो फ्यूचर प्रोजेक्शन करना है क्लाइमेट वेरिएबल्स का, क्योंकि अगर हम इतने डीप जा रहे हैं ओशंस के तो क्लाइमेट का किस तरह का इंपैक्ट हो रहा है, प्रभाव पड़ रहा है, जो कई दशकों का जो इंपैक्ट है वो हम प्रिडिक्ट कर सकेंगे। इसके लिए भी यहां पर इस तरह के टूल सेंसर लगाए जाएंगे। इसके अलावा तीसरे कंपोनेंट की मैं बात करूं तो इसमें बताया जा रहा है कि डीप ओशन के नीचे यहां पर जो फ्लोरा है, फौना है, यहां पर जो माइक्रोब्स हैं उसको किस तरह से हम यूटिलाइज कर सकते हैं, तो वो भी यहां पर पता लगाया जाएगा। फोर्थ कंपोनेंट की अगर हम बात करें तो यहां पर हाइड्रोथर्मल मिनरल्स पाए जाते हैं, उसको भी एक्सप्लोर करने की कोशिश की जाएगी। हाइड्रोथर्मल मिनरल्स अगर मैं आपको बताऊं तो इसके अंदर आपको बहुत सारे जो प्रीसियस मेटल्स हैं वो पाए जाते हैं। ये प्रीसियस मेटल्स कैसे बने हैं, जो अर्थ का क्रस्ट होता है वहां पर ये फॉर्म होते हैं। आपने सुना होगा मिड ओशियनिक रिजेस के बारे में, तो इंडियन ओशन में भी यहां पर मिड ओशियनिक रिजेस हैं जहां पर लावा वगैरह धरती से निकलता है, तो उससे जो यहां पर मेटल्स बने हैं उसको भी एक्सप्लोर किया जाएगा। पांचवां इसका जो कंपोनेंट है वो ये होगा कि यहां पर जो offshore ocean thermal energy conversion power distillation plant है, डी सॉरी डीसैलिनेशन जो प्लांट्स वगैरह हैं उसको किस तरह से स्टडी किया जाए, उसको हम किस तरह डिजाइन कर सकते हैं, वाटर वगैरह की जो प्रॉब्लम है, क्लीन क्लीन जो वाटर हो गया वो हम कैसे निकाल सकते हैं, उसके बारे में भी यहां पर स्टडी किया जाएगा। और जो आखिरी कंपोनेंट है, सिक्स्थ कंपोनेंट है, उसमें यहां पर हम क्या करेंगे, जो अपना ह्यूमन स्किल्स है उसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे। एक प्रकार से आप कह सकते हो कि जो इंजीनियर्स हैं ओशन से रिलेटेड उनको तैयार करने की कोशिश की जाएगी और इसको हम यहां पर जो बिजनेसेस हैं उसको कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं रिसर्च एंड इंडस्ट्रीज एप्लीकेशंस के अंदर, ये सारी चीजें यहां पर सिक्स्थ कंपोनेंट में की जाएंगी। तो I hope दोस्तों यहां पर जो भी कुछ था इस पर्टिकुलर मिशन के बारे में जो लॉन्च हुआ है इसको ध्यान रखिएगा। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, अभी मैंने आपसे चर्चा किया इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के बारे में, क्या आप मुझे बता सकते हो इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहां पर, इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.